नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया के मेडल प्रोस्पेक्ट की कि इस बार भारत कितने मेडल जीत सकता है। वैसे तो हम उम्मीद करते हैं कि भारत का हर एक खिलाड़ी अपना 200% दे और भारत के लिए मेडल जीत कर लाए, पर फिर भी कुछ ऐसे खिलाड़ी होते हैं जिनसे हम मेडल की पूरी पूरी उम्मीद कर सकते हैं। आइए जानते हैं। Neeraj Chopra इंडिया की सबसे बड़ी उम्मीद है। Neeraj Chopra एथलेटिक्स के अंदर जेवलिन थ्रो में Neeraj Chopra से है। ऐसा इसलिए भी है जब से Neeraj Chopra ने टोक्यो में गोल्ड मेडल जीता है तब से Neeraj Chopra का प्रदर्शन में लगातार कंसिस्टेंसी रही है। Neeraj Chopra ने मैक्सिमम सभी वर्ल्ड लेवल की प्रतियोगिताओं में गोल्ड मेडल जीता है और कुछ प्रतियोगिताओं में ही सिल्वर मेडल जीता है। नीरज का बेस्ट थ्रो 89.94 मीटर है। ओलंपिक में नीरज को अगर चुनौती मिल सकती है तो वो है चेक रिपब्लिक के we Jacob से। इसके अलावा हम एक मेडल की उम्मीद मैन चार गुना चार सौ मीटर रिले रेस के अंदर भी कर सकते हैं। आर्चरी, अब की बार एक मेडल की उम्मीद हम आर्चरी से भी कर सकते हैं। आर्चरी में हम मैन टीम, वुमेन टीम और मिक्स टीम तीनों से एक अच्छी उम्मीद कर सकते हैं। वहीं इंडिविजुअल में हम पुरुष के अंदर धीरज बोमदेवरा और महिला के अंदर हम अंकिता भगत और दीपिका कुमारी से उम्मीद कर सकते हैं। जितने अच्छे वर्ल्ड क्लास प्लेयर अब की बार आर्चरी में हैं तो पांच मेडल इवेंट में हम कम से कम एक मेडल की उम्मीद तो कर ही सकते हैं। बैडमिंटन, बैडमिंटन में सबसे ज़्यादा मेडल की hope हमें मैन डबल की जोड़ी सात्विक साईराज, रिंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी से है। इसके अलावा चेस प्रणय से भी हम एक मेडल की उम्मीद कर सकते हैं। बॉक्सिंग, बॉक्सिंग में सबसे ज़्यादा मेडल की hope हमें निखत जरीन से है। इसके अलावा पिछले ओलंपिक की ब्रॉन्ज मेडलिस्ट लवलीना बोरगोहेन भी इस बार अपने मेडल के कलर को चेंज कर सकती हैं। Field hockey, man field hockey team से इस बार भी हम एक मेडल की उम्मीद कर सकते हैं। उम्मीद है भारतीय टीम इस बार ब्रॉन्ज मेडल का कलर चेंज करे। गोल्फ, पिछले ओलंपिक में अदिति अशोक ने फोर्थ प्लेस पर फिनिश किया था। इस बार अदिति अशोक से उम्मीद है कि वो फोर्थ प्लेस से अपनी पोजीशन को मेडल में कन्वर्ट करे। शूटिंग, इस बार भारत के 21 शूटर 15 इवेंट में पार्टिसिपेट करेंगे और इस बार पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि अगर शूटर्स ने अपना दमखम लगाकर 4 से 5 मेडल जीते तो भारतीय टीम अब की बार अपने मेडल को डबल डिजिट में फिनिश कर सकती है। अब की बार भारत के सभी शूटर्स एक से बढ़कर एक हैं। टेबल टेनिस, टेबल टेनिस में भारत अगर एक मेडल भी जीत पाता है तो ये इस ओलंपिक का सबसे बड़ा मेडल हो सकता है। वेट लिफ्टिंग, वेट लिफ्टिंग में एक बार फिर हम मीराबाई चानू से मेडल की उम्मीद कर सकते हैं। रेसलिंग, रेसलिंग में अब की बार भारत के छह पहलवान भाग ले रहे हैं, जिसमें एक पुरुष और पांच महिला पहलवान हैं। रेसलिंग में हम मेडल की उम्मीद अमन सेहरावत, विनेश फोगाट, अंतिम पंघाल और अंशु मलिक से कर सकते हैं। तो ओलंपिक में इस बार हम कम से कम 10 मेडल की उम्मीद कर सकते हैं। अगर सब कुछ सही रहा तो भारत की मेडल टैली 17 से 18 तक भी पहुंच सकती है।
ऐसा मेरा आंकलन है। hope आपका ओपिनियन इससे थोड़ा अलग हो सकता है, तो आप भी कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।